नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आपका अपना channel ITI Bharat skill YouTube channel में दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, हमारी जो इलेक्ट्रिशियन की जो क्लास चल रही है उसी को हम कंटिन्यू करते हैं। तो टॉपिक हमारा है प्रतिदीप्त यानी कि इल्यूमिनेशन। तो इसके मैंने दोस्तों काफ़ी क्वेश्चंस करवा दिए और मैंने दो तीन टॉपिक और करवा दिए प्रॉपर वे से। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा तो प्लेलिस्ट बनी है इलेक्ट्रिशियन के नाम से, तो आप वहाँ जाकर विधिवत तरीके से उन क्वेश्चनों को अच्छे से देख सकते हैं, क्योंकि जितने भी हम आपको क्वेश्चन करवाएं विथ फैक्ट के साथ, ये प्रीवियस एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है और ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने के लिए हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। अगर दोस्तों आप D R D O, U P P C T two, A L P technician किसी भी एग्जाम की अगर तैयारी करें तो आप इस क्लास से प्रॉपर तरीके से जुड़ जरूर जाइए। अगर दोस्तों आप इस alp technician का फाउंडेशन बेच लेना चाहते हैं, प्रॉपर वे से तैयारी करना चाहते हैं और अच्छी तरीके से अपनी बेहतर करना चाहते हैं, तो हमारा जो आप बैनर देख रहे हैं यहाँ पर स्क्रीन पर लगा हुआ है, आपको सम, कोई भी समस्या है आपने उसमें कॉन्टैक्ट नंबर दिया, आप उसको कॉल करके पूछ सकते हैं। और कूपन कोड का ज़रूर यूज़ करें शिवा टेन से, तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को सपोर्ट ज़रूर करें, क्योंकि आपके सपोर्ट से ही ये वीडियो चल रही है। अगर आप सपोर्ट नहीं करेंगे तो वीडियो को हम जब तीस मिनट के बनाते हैं ना, उसमें हमको कम से कम डेढ़ या दो घंटे लग जाते हैं उसको एडिट करना और क्वेश्चन को कटिंग करना। तो आप लोगों का फ़र्ज़ बनता है कि वीडियो को सपोर्ट करें और अंत में अगर अच्छे लगे तो लाइक ज़रूर करें करें। तो क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों दिया गया, क्वेश्चन दिया गया है कि घरों में जो पंखे होते हैं और लैंप होते हैं किस श्रेणी में जुड़े होते हैं, आपको बताना है। ऑप्शंस आपके, ऑप्शन ए है श्रेणी, ऑप्शन बी है समांतर क्रम में, ऑप्शन सी है श्रेणी और समांतर का संयोग, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं है। तो सभी साथी से कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर कौन सा है। दोस्तों ये देख सकते हैं यहाँ पर यूपीपीसीएल टी जी टू में क्वेश्चन पूछा गया, तो आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। जल्दी से कमेंट करना, सभी को याद होना चाहिए क्योंकि दोस्तों ये कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो भी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी उनका राइट आंसर यानी कि बी इस समांतर क्रम इसका करेक्ट आंसर होगा। जो घरों में पंखे हो, जो लैंप लगे रहते हैं, वो हमेशा किस में लगे रहते हैं, समांतर क्रम में लगे रहते हैं। इससे संबंधित उस फैक्ट है वो भी हम देख लेते हैं। तो फैक्ट हमारा दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया घरेलू जो पर्वतों को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, किसमें, समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। नेक्स्ट हमारा दिया गया जबकि सुरक्षा जो फ्यूज रहता है, आपने देखा जो फ्यूज रहता है जो हमारे जो तारों को फॉल्ट होने से बचाता है, ये सुरक्षा भी उसको हमेशा युक्ति को किसमें जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। यहाँ से भी क्वेश्चन हर बार एग्जाम में पूछा जाता है इस तरह का। ये दोनों ही फैक्ट क्या वेरी इंपॉर्टेंट, आप नोट जरूर कर लें, स्क्रीनशॉट लेकर स्क्रीनशॉट ले जाओ।
अगला हमारा जो फैक्ट दिया गया है, समांतर क्रम में जुड़े होने से बल्ब किसी कमरे का फ्यूज़ होता है, मतलब किसी कमरे का क्या होता है, फ्यूज़ होता है, और दूसरे कमरे के बल्ब या उसी कमरे के पंखे पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। ठीक है, जैसे कि हमने किसी भी अपने कमरे में फ्यूज़ लगाया, ठीक है, तो वो अपने ही कमरे को क्या करता है, सेफ्टी प्रदान करेगा, ना कि दूसरे कमरे का। ठीक है, इसका कहने का तात्पर्य है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा हो। तो क्वेश्चन हमारा अगला दिया गया, प्रत्यावर्ती धारा सप्लाई पर फ्लोरोसेंट ट्यूब के साथ प्रयुक्त चौक कार्य मतलब कार्यरत है, आपको बताना दोस्तों। यहाँ पर ऑप्शन दिया गया, चार ऑप्शन है। ऑप्शन है ट्यूब को किक स्टार्ट करने के लिए उच्च वोल्टेज पैदा करना, ऑप्शन बी है चलते समय ट्यूब के डिस्चार्ज करंट के परिणाम को सीमित करना, ऑप्शन सी है इनमें से दोनों, और ऑप्शन डी हमारा दिया है इनमें से कोई नहीं। तो आशा करता हूँ इसका राइट आंसर सभी कमेंट करें, क्योंकि दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर सभी साथी, और सभी को याद होना चाहिए। तो जो भी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी उनका राइट आंसर होगा, यानी कि इनमें से दोनों उसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन तो दोस्तों इसके फैक्ट हैं वो देख लेते हैं। तो फैक्ट हमारा देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया प्रत्यावर्ती धारा जो सप्लाई को फ्लोरोसेंट ट्यूब के साथ जो चोक का जो निम्न कार्य होता है, पहला हमारा दिया गया ट्यूब को क्या करता है, क्विक स्टार्ट करने हेतु क्या करता है, उच्च वोल्टेज पैदा करता है। अगला हमारा है चलते समय यानी कि कार्य अवधि में जो ट्यूब के डिस्चार्ज करंट के परिणाम को सीमित करना। ठीक है, ये दो काम होते हैं। अगला हमारा फैक्ट दिया आजकल जो इलेक्ट्रॉनिक जो चौक का ज़्यादा प्रयोग किया जाता है, आजकल जितने भी जो चौक आ रहे हैं वो सभी के सभी कैसे आ रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक चौक आ रहे हैं। तो इन्हीं का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ हो रहा है। तो इन क्योंकि इनके प्रयोग करने से क्या होता है, स्टार्टर अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं होती। ठीक है, ये उसके फैक्ट थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है, देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन में दिया गया कि भार को स्विच ऑफ करने के सो करने पर स्पार्किंग होने के कारण की परिपथ में निम्नलिखित विद्यमान है। ऑप्शंस दिए हैं, ऑप्शन है उच्च प्रेरकत्व, ऑप्शन बी हमारा उच्च धारिता, ऑप्शन सी है उच्च प्रतिरोध, ऑप्शन डी है उच्च प्रतिबाधा। तो सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर। जितने भी स्टूडेंट क्या कर रहे हैं वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें और इसका जल्दी से जल्दी राइट आंसर कमेंट करें। तो जो भी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर एक उनका करेक्ट होगा, यानी कि उच्च प्रेरक इसका करेक्ट आंसर होगा। इससे संबंधित फैक्ट है वो भी हम देख लेते हैं। फैक्ट हमारा दिया गया दोस्तों, स्विच एक विद्युत घटक है। क्या है? विद्युत घटक है जो विद्युत परिपथ में क्या करता है, संचालन और पथ को क्या करता है, डिस्कनेक्ट और कनेक्ट कर सकता है। ठीक है, ये विद्युत परिपथ में क्या होता है, विद्युत का जो स्विच होता है ये वर्क करता है। ठीक है, मतलब ऑन और ऑफ का काम करता है। अगला हमारा फैक्ट दिया गया सामान्यतः यह एक क्या है, इलेक्ट्रोमैग्ने जो मैकेनिकल डिवाइस होती है। क्या होती है? एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस होती है। अगला हमारा इसे मैनुअली भी संचालित किया जा सकता है। तो ये फैक्ट थे, मानो को बता दीजिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा। क्वेश्चन में दिया गया ट्यूबलाइट परिपथ में उच्च वोल्टेज का जो प्रवाह निम्नलिखित द्वारा उत्पन्न होता है, मतलब किसके द्वारा होता है। ऑप्शन है स्टार्टर, ऑप्शन बी है चौक, ऑप्शन सी है ग्लास ट्यूब, ऑप्शन डी हमारा है इलेक्ट्रोड। तो सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर, जितने भी स्टूडेंट लाइव हैं और वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर, और वीडियो को ज़रूर शेयर करें क्योंकि आपका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। तो जो भी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी उनका करेक्ट होगा, यानी कि चौक इसका राइट आंसर होगा। इससे संबंधित फैक्ट है वो भी हम देख लेते हैं। तो फैक्ट आपके स्क्रीन पर ये रहा। पहला हमारा फैक्ट है चौक ट्यूब लैंप के लिए पहले निश्चित आर्क धारा को बढ़ाने से रोकता है, पहला है। और दूसरा हमारा फैक्ट है चौक इलेक्ट्रोड के बीच आर्क को उत्पन्न करने के लिए अपेक्षाकृत अधिक क्या करता है विभवांतर, यानी कि 800 से लेकर 1000 वोल्ट तक का क्या करता है सर्ज देता है। ठीक है, ये चीज़ें फैक्ट संबंधित थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है, देख सकते हैं हम जीरो वाट के लैंप की विद्युत खपत है। और दोस्तों ये क्वेश्चन ALP में क्वेश्चन पूछा गया। तो ऑप्शन ए है शून्य, ऑप्शन बी है लगभग पाँच से सात वाट, ऑप्शन सी है लगभग पंद्रह से पच्चीस वाट, ऑप्शन डी है लगभग पच्चीस से तीस वाट। तो सभी साथी इसका कमेंट करेंगे और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आपने घर में देखा होगा कि जीरो वाट जीरो वाट कहते हैं, लेकिन ये जीरो वाट का मतलब ये थोड़ी नहीं कि बिल्कुल खपत ही नहीं खा रहा, तो उसकी भी कुछ खपत ज़रूर है। तो जल्दी से बताना इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी उनका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि जो पाँच से सात वाट तक क्या करता है इसकी जो खपत होती है किसकी, जीरो वाट की। ठीक है, तो इससे संबंधित फैक्ट है वो भी हम देख लेते हैं। फैक्ट हमारा दिया गया, देख सकते हैं यहाँ पर। मूलतः पुराने ऊर्जा मीटर की कमियां, मतलब उनमें कमियां होती हैं, कमियों के कारण यह वोल्टेज रिकॉर्ड में नहीं आती थी, मतलब इनके जो जो भी खपत करते थे उनको क्या रिकॉर्ड में नहीं आता था, इसलिए इन्हें जीरो वाट के बल्ब के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ये इसकी बात, बात थी, इसलिए इनको क्या जीरो वाट के नाम से जानते थे। अगला फैक्ट है, अब नए इलेक्ट्रॉनिक ऊर्जा मीटर में सभी वोल्टेज रिकॉर्ड होते हैं, अतः पुराने जीरो वाट बल्ब को नए ई सॉरी एलईडी बल्ब से विस्थापित किया जा सकता है। ठीक है, अगला हमारा फैक्ट दिया गया, नए एलईडी बल्ब जो क्या अत्यंत ही क्या होता है शून्यतम वोल्टेज के होते हैं, लगभग 0.5 वाट। ये इसके कुछ फैक्ट थे।
मैंने आपको बता दिए, इसको नोट करना चाहे नोट कर लीजिए और स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है, देख सकते हैं पर क्वेश्चन दोस्तों दिया गया, अगर ट्यूबलाइट में चौक नहीं लगाया जाए तो वह आपको बताना क्या होगा। ऑप्शन ए है नहीं चलेगी, ऑप्शन बी है हमेशा चल जलती रहेगी, ऑप्शन सी है फ्यूज हो जाएगी और कुछ देर तक मतलब कुछ देर रुक के चल मतलब जलेगी। आपको बताना इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा और सभी को आंसर याद होना चाहिए। तो जो भी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी उनका करेक्ट आंसर होगा, यानी फ्यूज हो जाएगी। क्या होगी? फ्यूज हो जाएगी। इससे संबंधित फैक्ट वो भी देख लेते हैं। फैक्ट हमारा दिया गया, देख सकते हैं आप ट्यूबलाइट, यहाँ देख सकते हैं ट्यूबलाइट को चालू करने और उसकी धारा को असीमित होने से रोकने के लिए श्रेणी क्रम में एक प्रेरकत्व लगाया जाने वाला यानी कि चौक का प्रयोग किया जाता है। इसीलिए हम क्या करते हैं, चौक का प्रयोग करते हैं। अगला हमारा फैक्ट है, यदि इसका प्रयोग अगर नहीं किया जाए तो ट्यूबलाइट से बहुत अधिक धारा बहेगी, जिसके कारण उसको क्या होगा, हानिकारक प्रभाव होगा। ठीक है, अगला हमारा फैक्ट है, ये अब इलेक्ट्रॉनिक चौक की अपेक्षा जो इलेक्ट्रिकल चौक की अपेक्षा क्या होता है, आप इलेक्ट्रॉनिक्स चौक का प्रयोग करते हैं क्योंकि ये क्या होता है, अधिक टिकाऊ होते हैं और विश्वसनीय होते हैं। मतलब पहले क्या होता है, इलेक्ट्रिकल चौक होते थे, आप क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स चौक आ गए, तो ये क्या होते हैं, टिकाऊ और विश्वसनीय होते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका, देख सकते हैं। तो क्वेश्चन दिया गया है कि चौक कॉइल का प्रयोग में निम्न धारा को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है, मतलब किस धारा को नियंत्रित करने के लिए जाता है ये बताना है। और यहाँ पर देख सकते हैं ये क्वेश्चन इसरो में पूछा गया, तो ऑप्शन ए है केवल एसी, ऑप्शन बी है केवल डीसी, ऑप्शन सी हमारा एसी और डीसी दोनों परिपथ, ऑप्शन डी है समेकित परिपथ। तो इसका तो आंसर सभी को याद होना चाहिए, जल्दी से कमेंट करें, सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर। तो जो भी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए उनका राइट आंसर होगा, यानी कि केवल एसी धारा को क्या करता है, नियंत्रित करता है। इससे संबंधित फैक्ट है वो भी देख लेते हैं। फैक्ट हमारा देख सकते हैं और फर्स्ट दिया गया कि यह डीसी धारा पर संचालित नहीं करता है। अगला फैक्ट हमारा दिया, अब इलेक्ट्रो जो इलेक्ट्रिकल चौक का प्रयोग नहीं करते हैं, ज़्यादातर किसके करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स चौक का प्रयोग करते हैं। अगला हमारा जो फैक्ट दिया गया, इसमें आवाज़ उत्पन्न नहीं होती है और स्टार्टर का प्रयोग भी नहीं किया करना पड़ता है। ठीक है, अगला हमारा है ये अत्यधिक क्या होता है, विश्वसनीय और टिकाऊ होते हैं। कौन से, जो इलेक्ट्रॉनिक्स चौक होते हैं वो क्या होते हैं, विश्वसनीय और टिकाऊ होते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका, देख सकते हैं पर क्वेश्चन दिया गया फ्लोरोसेंट ट्यूब के टिमटिमाने के कारण हो सकता है, मतलब टिमटिमाने के कारण बताना क्या हो सकता है। ऑप्शन है ढीला संपर्क, ऑप्शन बी है निम्न परिपथ वोल्टेज, ऑप्शन सी है खराब स्टार्टर, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर सभी स्टूडेंट।
तो जो भी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं स्टूडेंट ऑप्शन नंबर डी उनका करेक्ट हो, यानी कि इनमें से कोई नहीं इसका करेक्ट आंसर होगा। क्यों होगा, इसके फैक्ट देख लेते हैं, इससे समझ में आ जाएगा। फैक्ट हमारा दिया है, इस प्रभाव को समाप्त करने के लिए ग्लो प्रारूपी स्टार्टर के पार्श्व में 0.02 माइक्रोफैराड का क्या होता है, संधारित्र लगा दिया जाता है। ठीक है, अगला फैक्ट है, अब इलेक्ट्रॉनिक जो होते हैं चौक का प्रयोग से क्या होता है, उस समस्या से युक्ति मिल जाती है। क्या होती है समस्या, इलेक्ट्रॉनिक चौक लगा दें तो जो समस्या है उससे क्या होती है, मुक्ति मिल जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है, रोशनी के तिरछे प्रभाव के लिए का प्रयोग होता है, मतलब किसका प्रभाव होता है। ऑप्शन है कोणीय होल्डर, ऑप्शन बी है टाइप होल्डर, ऑप्शन सी है बैटन होल्डर, ऑप्शन डी हमारा पेटेंट होल्डर। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा, मतलब रोशनी के तिरछे प्रभाव के लिए कौन सी हम होल्डर का उपयोग करेंगे, जल्दी से बताएं कमेंट करके राइट आंसर। तो जो भी स्टूडेंट्स का स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए उनका करेक्ट होगा, यानी कि कोणीय होल्डर उसका करेक्ट आंसर होगा। तो इससे संबंधित फैक्ट है वो भी देख लेते हैं। फैक्ट हमारा दिया है, जो लैंप पकड़ने वाली युक्ति को हम क्या कहते हैं, लैंप होल्डर बोलते हैं। अगला फैक्ट है, इनमें पेन और पत्तियां लगी होती हैं जो लैंप के फिलामेंट से क्या करती हैं, स्पर्श करती हैं। ठीक है, अगला है, उसी के द्वारा लैंप में विद्युत पहुंचती है और लैंप क्या करता है, प्रकाशित होता है। ठीक है, ये फैक्ट थे मैंने आपको बता दिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है, देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन में दिया गया कि सामान्य बल्ब की तुलना में प्रतिदीप्त नली, प्रतिदीप्त नली बताना। ऑप्शन ए हमारा कम प्रकाश देती है, ऑप्शन बी है अधिक प्रकाश देती है, ऑप्शन सी है केवल एक रंग का प्रकाश देती है, ऑप्शन डी है क्या करता है, से आंख पर जोर पड़ता है और अधिक छाया पैदा करता है। तो इसका बताएं जल्दी से राइट आंसर कौन सा होगा, जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर। तो जो भी स्टूडेंट इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी उनका करेक्ट होगा, यानी क्या करता है, अधिक प्रकाश देती है, मतलब जो सामान्य बल्ब की तुलना में क्या प्रतिदीप्त जो नली है यानी फ्लोरोसेंट ट्यूब जो है वो क्या करता है, अधिक प्रकाश देता है। ठीक है, इससे संबंधित फैक्ट हैं वो भी देख लेते हैं। इसकी जो अगर बात की जाए, इसकी जो दक्षता क्या, दक्षता कितनी होती है, अधिक होती है कि साठ ल्यूमेन पर वाट होती है। आप जितने भी मैंने आपको दक्षता बता रहा हूँ हर ट्यूब के बारे में, तो उनको जरूर याद रखें, एग्जाम में पूछी जाती है। अगला हमारा फैक्ट दिया, एसी और डीसी दोनों, मतलब एसी और डीसी दोनों पर संचालित होता है कौन सा, फ्लोरोसेंट ट्यूब जो होता है एसी और डीसी दोनों पर संचालित होता है। ठीक है, अगला फैक्ट है, इसका जो सामान्य जीवन काल होता है, इसकी जो लाइफ होती है वो होती है सात हज़ार पाँच सौ घंटे होती है। अगला हमारा फैक्ट है, इनमें से कुछ मात्रा में क्या होता है, आर्गन भरी जाती है, मतलब कुछ जो ट्यूब होते हैं उनमें क्या कहते हैं, आर्गन गैस को भरा जाता है।
अगला है, इसमें विभिन्न रंगों का प्रकाश क्या होता है, प्राप्त किया जा सकता है, ठीक है। ये फैक्ट थे क्वेश्चन संबंधित और इनको आप जरूर याद रखें क्योंकि फैक्ट से हंड्रेड परसेंट आपको क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका देख सकते हैं। जब प्रतिदीप्त टीप के साथ शक्ति गुणांक सुधारने के लिए संधारित्र का प्रयोग किया जाता है तो शक्ति गुणांक हो जाता है, तो कितना हो जाता है आपको बताना। और ये U P P C L T G two में दो हज़ार उन्नीस में पूछा क्वेश्चन है। तो ऑप्शन ए हमारा जीरो परसेंट, ऑप्शन बी है zero point five percent, option C है अस्सी परसेंट, ऑप्शन डी है हंड्रेड परसेंट। तो जल्दी से कमेंट करें इसका राइट आंसर। तो जो भी स्टूडेंट इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी उनका करेक्ट होगा, यानी कि अस्सी परसेंट का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो इसके फैक्ट हैं वो भी देख लेते हैं। फैक्ट हमारा फर्स्ट दिया, कैपेसिटर जो लीडिंग विद्युत धारा प्रदान करता है, हमेशा कैपेसिटर जो लीडिंग है वो करता है विद्युत धारा को प्रदान करता है। अगला है ग्लो टाइप स्टार्टर के पार्श्व में 0.02 माइक्रोफैराड का क्या होता है कैपेसिटर लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अब सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक चौक का प्रयोग कर शक्ति गुणांक को बढ़ाया जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों दिया गया, पूछा इसमें दिया गया है कि तीन वोल्टता के लिए कितने बल्ब 200 वोल्ट स्रोत के साथ श्रेणी क्रम में संयोजित किए जा सकते हैं जिससे कि उनका प्रचलन सुरक्षित रहे। तो इसके लिए दोस्तों एक फार्मूला होता है, मैं आपको पहले से बता देता हूँ। इसमें दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर स्रोत की वोल्टता कितनी दी गई, यहाँ पर 200 दी गई है, ठीक है। और आपको दिया गया प्रत्येक बल्ब की वोल्टता कितनी गई, तीन वोल्ट दिए गए। तो आपको कुछ नहीं करना, इसका जो फार्मूला दोस्तों आपको निकालना क्या है, उसका श्रेणी क्रम में संयोजित किया जा सकता है, कितने संयोजित किया जाता है, श्रेणी क्रम में कुल बल्ब की संख्या निकालनी है। तो बराबर करके आपका करना है स्रोत की आपूर्ति की वोल्टता कितनी है 200, ठीक है। और आपको दिया कितना गया, एक बल्ब की वोल्टता दी गई, तो एक बल्ब की वोल्टता कितनी, तीन दी गई, ठीक है। तो आपको डिवाइड करना है इसको, ठीक। आप डिवाइड करेंगे तीन से काटेंगे, तीन छंग अट्ठारह हो जाएगा, ठीक है। फिर आप काटेंगे तीन छंग अट्ठारह हो जाएगा, फिर पॉइंट लगा देंगे, फिर आपका दो बच जाएगा, तीन छंग अट्ठारह हो जाएगा, फिर दो बच जाएगा तो फिर क्या तीन छंग अट्ठारह, ठीक। इस प्रकार जो आपका आएगा लगभग अगर बात करें तो ये आएगा सिक्सटी सेवन। तो इस प्रकार जो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा सिक्सटी सेवन, इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा, इसको आप एक बार खुद करके देखें तो अच्छे समझ में आएगा, ठीक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका देख सकते हैं यहाँ पर नियॉन साइन नली का जो कार्य सिद्धांत है, क्या कार्य सिद्धांत है? और दोस्तों ये लेटेस्ट क्वेश्चन है 2021 में पूछा गया। ऑप्शन है प्रतिदीप्त प्रभाव, ऑप्शन बी हमारा गैस विसर्जन प्रभाव, ऑप्शन सी है फोटो विद्युत उत्सर्जन प्रभाव, ऑप्शन डी है प्रकाश उत्सर्जन प्रभाव। तो कमेंट करें जल्दी से इसका राइट आंसर सभी स्टूडेंट।
तो जो भी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कमेंट कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी उनका राइट आंसर होगा, यानी कि जो होता है गैस विसर्जन प्रभाव, गैस विसर्जन प्रभाव इसका करेक्ट आंसर होगा। इससे संबंधित फैक्ट है वो भी हम देख लेते हैं। फैक्ट आपका दिया गया फर्स्ट, यह एक से पाँच मीटर लंबाई तथा दस से बीस मिलीमीटर व्यास का क्या होता है, व्यास की एक कांच नली से बनाई जाती है, ठीक है। अगला फैक्ट है, नली के, के जो अक्षरों या आकृति में मोड़ का जो विज्ञापन कार्य हेतु विशेष रूप से तैयार किया जाता है। अगला है, लंबाई के अनुसार इसके जो संचालन एक हज़ार से लेकर पाँच हज़ार वोल्टेज तक उच्च वोल्टेज की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट हमारा दिया गया, परिपथ में विद्युत धारा का मान कम होता है। क्या होता है? कम होता है। क्या? विद्युत धारा का मान कम होता है। अगला है, इसमें विभिन्न रंग का प्रकाश उत्पन्न किए जाने के लिए विभिन्न निष्क्रिय गैसों का क्या करते हैं, मिश्रण का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लिया करें क्वेश्चन का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो नियॉन साइन नली द्वारा उत्पन्न प्रकाश का जो रंग है वो किस पर डिपेंड करता है। आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन ए है नली पर आरोपित वोल्टता पर, ऑप्शन में नली में से प्रवाहित होने वाली धारा पर, ऑप्शन सी है नली में भरी गई गैस पर, ऑप्शन डी है नली के तापमान पर। यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो जल्दी से कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर कौन सा है सभी साथी। मतलब जो नियॉन साइन जो नली है प्रकाश किसके प्रकाश पर डिपेंड करती है आपको बताना है। तो जो भी स्टूडेंट इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी उनका करेक्ट होगा, यानी कि नली में भरी गई गैस पर डिपेंड करता है, ठीक है। इससे संबंधित फैक्ट है वो देख लेते हैं। फैक्ट हमारा दिया गया, इसके द्वारा विभिन्न रंग पर जो प्रकाश प्राप्त करने के लिए विभिन्न निष्क्रिय गैसों का क्या करता है, मिश्रण का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि आप जैसे गैस और रंग है, नियॉन अगर गैस है तो उसका रंग हमको लाल प्राप्त होगा, और नियॉन प्लस आर्गन है तो नारंगी लाल प्राप्त होगा, और नियॉन प्लस हीलियम है तो सुनहरा रंग प्राप्त होगा, और पीला ट्यूब में नियॉन और मरकरी मिक्स है तो हमको क्या हरा रंग प्राप्त होगा। तो कभी-कभी एग्जाम में इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, आप इन चीज़ों को ज़रूर याद रखें और फैक्ट को बिल्कुल नजर, न, मतलब बिल्कुल निगलेक्ट ना करें, नजर सॉरी सॉरी नज़रअंदाज ना करें, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन पर। क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर दोस्तों दिया गया, यदि 100 वाट या 250 वोल्ट आकलन के दो बल्बों को 250 वोल्ट स्रोत के श्रेणी क्रम में संयोजित कर दिया जाए तो ऑप्शन ए है दोनों पूर्ण प्रकाश पैदा करेंगे, ऑप्शन बी है दोनों मंद प्रकाश पैदा करेंगे, ऑप्शन सी है एक बल्ब मंद और दूसरा पूर्ण प्रकाश पैदा करेगा, ऑप्शन डी है दोनों बल्ब प्रकाशित नहीं नहीं होंगे। तो दोस्तों ये एलपी में क्वेश्चन पूछा गया और ये कई बार एग्जाम पूछे जाते हैं इस तरह से। तो आप बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट करें सभी साथी। तो जो भी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी उनका करेक्ट आंसर, यानी कि क्या होगा, दोनों मंद प्रकाश पैदा करेंगे। क्यों करेंगे तो आपको बताता हूँ इसके साथ फैक्ट के साथ। तो यहाँ पर दिया गया दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पर, यदि अगर 100 वाट और 250 वाट जो आंकन के दो बल्बों को अगर 250 वोल्ट के श्रेणी क्रम में संयोजित कर दिया जाए तो क्या होगा, दोनों मंद प्रकाश पैदा करते हैं। क्यों करेंगे, क्योंकि श्रेणी क्रम में धारा का मान क्या होता है, समान होता है, परंतु वोल्टता क्या होता है, कम होती है। ठीक है, ये याद रखना, मतलब धारा का मान कम होगा और वोल्टता, मतलब धारा का मान, सॉरी, तो धारा का मान समान और वोल्टता कम हो जाती है। ये क्वेश्चन से संबंधित फैक्ट थे, मैंने आपको बता दी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका, और दोस्तों कहीं कहीं मैं मिस्टेक हो जाती है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो क्वेश्चन दिया गया है दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पर, एक प्रतिदीप्त दीप जलता बुझता है तो दीप को क्यों तुरंत बंद कर देना चाहिए? मतलब फ्लोरोसेंट लैंप अगर जलता बुझता है उसको तुरंत बंद क्यों कर देना चाहिए, अब ये बताना। ऑप्शन है चोक अथवा स्टार्टर खराब हो जाएगा। ऑप्शन बी हमारा रेडियो रिसीवर में शक्तिशाली व्यतिकरण पैदा हो। ऑप्शन सी है वोल्टता वृद्धि के कारण दूसरे दीप यानी लैंप भी खराब हो सकते हैं। ऑप्शन डी है दीप के तंतु फूक जाएंगे। तो सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर। तो जो भी स्टूडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर जल्दी से बताएं, ऑप्शन नंबर डी जो भी कमेंट कर रहे हैं उनका करेक्ट आंसर है, यानी दीप के तंतु क्या हो जाएंगे, फूक जाएंगे। तो इस क्वेश्चन से संबंधित फैक्ट है वो भी देख लेते हैं। फैक्ट हमारा दिया गया दोस्तों, अन्यथा क्या होगा, इसके तंतु क्या हो, खराब यानी फूक जाएंगे। अगला हमारा है ये जो लैंप है 20 वाट और 40 वाट के कार्य के लिए प्रयोग किया जाते हैं। ठीक है, कौन से, फ्लोरोसेंट लैंप। अगला हमारा दिया गया, इसकी अगर दक्षता की बात की जाए तो इसकी दक्षता दोस्तों होती है वो 60 ल्यूमन पर वाट होती है। और अगला फैक्ट है इनमें कुछ मात्रा में क्या आर्गन गैस भरी जाती है। ठीक है, तो ये हमारे क्वेश्चंस थे आज के इस वीडियो के, और मैंने दोस्तों काफ़ी क्वेश्चंस आपको करवा देता हूँ और फैक्ट के साथ। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप दोस्तों alp का टेक्नीशियन का और अगर फाउंडेशन बेच लेना चाहते हैं, अपनी तैयारी को और बेटर करना चाहते हैं, बेसिक से कुछ सीखना चाहते हैं, तो आप 7 तारीख से बैच स्टार्ट होना है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और जो हमारा कूपन कोड है शिवा टेन के नाम से उसको यूज़ करें तो आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आपको किसी प्रकार की समस्या है तो आप इस नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं। तो thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।